इस एपिसोड की शुरुआत में हम स्टारलाइट देखते हैं, तभी वहाँ शिंजन भी आता है और वो क्षीमू को किचन से वहीं पर क्षीमू बेहोश हो जाती है।
बाहर ले आता है।
तभी स्टारलाइट शिंजन से अब हमें क्षीमू को बचाने के लिए ऑक्सीजन देना चाहिए कहकर उसका हाथ से एक ऑक्सीजन का बैटरी को क्षीमू की मुंह पर रखता है। इसके बाद वो तीनों वहाँ से बाहर जाते हैं और क्षीमू को हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं। फिर हम हॉस्पिटल का सीन को देखते हैं, जहाँ पर डॉक्टर शिंजन से क्षीमू को कुछ दिन के लिए रेस्ट लेने के लिए कहते हैं, क्योंकि ज़्यादा आग के वजह से उसकी हालत ख़राब हो चुकी है। इसके बाद शिंजन और स्टारलाइट वहाँ से जाने लगते हैं। फिर हम क्षीमू के डायरेक्टर को देखते हैं, जो एक मास्क पहना हुआ पर्सन के पास आती है और वो क्षीमू की रेज्यूम देती है। इसके बाद वो कहने लगती है, अब मुझे क्षीमू के बारे में इतना ही इन्फॉर्मेशन मिला है और मैं क्षीमू को ऑटोमैट्स का एडिटिंग करने का टास्क दिया हूँ। मुझे चांस मिलते ही उसकी कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करूँगी। तभी वो मास्क पहना हुआ पर्सन अब क्षीमू शिंजन का घर में रहती है तो तुम शिंजन से बच के रहो और मैं तुम्हें मनी ट्रांसफ़र करता हूँ, तो तुम यहाँ से जाओ कहता है। फिर हम शिंजन और स्टारलाइट को देखते हैं जो घर में आते हैं, जहाँ पर शिंजन स्टारलाइट का हाथ को देकर कहता है, तुम्हारे हाथ डैमेज हो चुका है तो हमें इसे रिपेयर करना चाहिए। शिंजन स्टारलाइट से तुम खुद को मुसीबत में डालकर क्षीमू को क्यों बचाए हो? स्टारलाइट कहता है, क्योंकि मैं ये सब आपके लिए किया हूँ, आप क्षीमू को पसंद करते हैं ना, इसीलिए। और मुझे पता है क्षीमू आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है, वैसे आप मुझे बहुत इम्पोर्टेंट हो। तभी शिंजन कहता है, मुझे क्षीमू उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तभी स्टारलाइट शिंजन से पूछता है, तो आप आपके लाइफ को मुसीबत में डालकर क्षीमू को क्यों बचाए थे? क्योंकि आप क्षीमू को पसंद करते हैं। यहीं पर शिंजन कुछ नहीं कहता है और वो स्टारलाइट को वहाँ से रिपेयर करने के लिए ले जाता है। इसके बाद शिंजन डानिका से स्टारलाइट का मास्टर रिकॉग्नाइजेशन प्रोग्राम को चेंज करने के लिए कहता है। तभी डानिका ये हो सकता है, लेकिन आपको स्टारलाइट को रीसेट करना है। अगर आप रीसेट करोगे तो स्टारलाइट सब चीज़ों के बारे में भूल जाएगा। तभी शिंजन रीसेट करने ही वाला होता है। तभी स्टारलाइट, भाई आप मुझे रीसेट किए तो मैं सबको भूल जाऊंगा, अगर आप चाहो तो रीसेट कर सकते हो। यहीं पर शिंजन सैड होता है और उसे स्टारलाइट के साथ बिताए हुए पल याद आ जाती है। फिर हम हॉस्पिटल का सीन को देखते हैं, जहाँ पर क्षीमू को होश आ जाती है।
तभी जिन उसके पास आती है और वो क्षीमू से कल के लिए thank you, क्योंकि तुम मुझे आग से पहले जाने दिया था। अगर तुम्हें कुछ होती तो मैं खुद को माफ़ नहीं कर सकती थी। तभी क्षीमू, तुम क्यों thank you कह रही हो, बल्कि मुझे तुम्हें thank you कहना चाहिए, क्योंकि कल तुम मुझे सेव की थी ना। तभी जिन कहती है, तुम्हें मैंने नहीं बल्कि सिंजन और उसका ब्रदर ने सेव किए थे। तभी क्षीमू, हाँ मुझे याद आ रही है, कल शिंजन आग के बीच से मुझे सेव करने के लिए आया था। तभी जिन कहती है, तो तुम्हें शिंजन को thank you कहना चाहिए और तुम मुझसे शादी करो। और कहती है, शिंजन इतना अच्छा लड़का है तो तुम अब उसे कॉल कर कर thank you कहो। तभी क्षोमू कहती है, मैंने कल गुस्से से उसका कांटेक्ट नंबर डिलीट की थी। तभी जिन कहती है, कोई बात नहीं, कैंडी और शिंजन का कंपनी बहुत करीब है, तो जब तुम फ्री होते हो तब तुम उसे thank you कहने के लिए चले जाओ। तभी क्षीमू टाइम देखकर वहाँ से जल्दी उठ जाती है। तभी जिन, तुम कहाँ जा रही हो कहकर पूछती है। क्षीमू, मैं ऑफिस जा रही हूँ कहती है। जिन कहती है, डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हें रेस्ट लेने की ज़रूरत है। क्षीमू कहती है, डॉक्टर मुझे पे नहीं करते हैं। तभी जिन क्षीमू को उसके कपड़े दे देती है। फिर हम शिंजन और स्टारलाइट को देखते हैं, जहाँ पर शिंजन ब्रेकफास्ट कर रहा होता है। तभी स्टारलाइट, मेरे मास्टर क्षीमू कैसे हैं, क्या मैं उसे मीट कर सकता हूँ कहकर पूछता है। तभी शिंजन स्टारलाइट से, तुम क्षीमू को मास्टर कहकर क्यों बुला रहे हो, क्योंकि ए वर्ल्ड में तुम किसी को मास्टर कहकर नहीं बुला सकते हो, इसके वजह से ट्रबल हो सकता है, तो तुम उसे मिस क्षीमू और सिस्टर कहकर बुला सकते हो। तभी स्टारलाइट, तो हम सिस्टर को देखने के लिए जा सकते हैं ना कहकर पूछता है। शिंजन मान जाता है। तभी स्टारलाइट, जब हम क्षीमू को देखने के लिए जाएंगे तब हम उसे गिफ्ट भी लेकर जाएंगे। तभी शिंजन कहता है, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। तभी स्टारलाइट, अगर आप गिफ्ट नहीं लेकर जाएंगे तो आपकी गर्लफ्रेंड नाराज़ हो जाएंगी। तभी शिंजन स्टारलाइट से, तुम कब से इमोशनल सिस्टम को मेरे पीठ पीछे अपडेट किए हो कहकर पूछता है और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। फिर हम हॉस्पिटल का सीन को देखते हैं, जहाँ पर क्षीमो और जिन डिस्चार्ज एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए लाइन में खड़े हुए होते हैं, जहाँ पर क्षीमो एप्लीकेशन फॉर्म को देखकर जिन से कहती है, अगर मैं ये सब टेस्ट कर कर जाऊंगी तो मेरी ऑफिस क्लोज हो जाएगा। तभी वहाँ शिंजन और स्टारलाइट आते हैं। तभी क्षीमू उन्हें देखकर ये यहाँ क्यों आए हैं कहकर जिन से पूछती है। जिन कहती है, तुम्हें अब शिंजन के पास जाकर कल के लिए thank you कहना चाहिए। तभी क्षीमू शिंजन के पास जाकर, मैं अब ठीक हूँ तो डॉक्टर ने कहा है कि घर जा सकती हूँ। तभी स्टारलाइट क्षीमू को देखकर स्कैनिंग कर कर उसकी सब हेल्थ कंडीशन के बारे में बताता है, जिसे क्षीमू फॉर्म में फिल करने लगती है और वो उससे thank you कहकर जिनसे उसकी फॉर्म को देकर ऑफिस के ओर जाने लगती है। तभी शिंजन क्षीमू के हाथ को पकड़कर, क्या तुम फ्री हो? मुझे तुमसे कुछ बात करना है, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, कहकर क्षीमू को बाहर ले जाता है और वो कहता है, स्टारलाइट तुम्हें पसंद करता है। इसे सुनकर क्षीमू, क्या मुझे कुछ समझ में नहीं आ रही है, कहती है। शिंजन कहता है, स्टारलाइट तुम्हें घर वापस लेकर जाना चाहता है। तभी क्षीमू को जिनकी बात याद आ जाती है और वो शिंजन से, हाँ मैं घर आती हूँ, कहती है। तभी शिंजन, तो अब मैं तुम्हें ऑफिस छोड़ता हूँ, कहकर आगे जाने लगता है। तभी क्षीमू शिंजन से, कल मुझे सेव करने के लिए thank you, इसीलिए मैं स्टारलाइट का बात को किसी को भी नहीं बताऊंगी और मैं मेरी प्रॉमिस को हमेशा याद रखूंगी। तभी शिंजन कैसा प्रॉमिस कहकर पूछता है। क्षीमू कहती है, तुमने कहा था ना हमें मीडिया के सामने हमारा रिलेशनशिप के बारे में कंफर्म करना चाहिए, इसके वजह से तुम्हारे और स्टंट टेक्निक कंपनी के बारे में पब्लिक का ओपिनियन बदल जाएगा। तभी शिंजन क्षीमू के पास आकर, तो, तो तुम ये सब कल रात के वजह से कर रही हो ना? तभी क्षीमू, हाँ क्योंकि तुमने मुझे सेव किए थे ना। तभी शिंजन कहता है, कल मैंने नहीं बल्कि स्टारलाइट ने तुम्हें सेव किया था, कहकर वहाँ से जाने लगता है। इसके बाद शिंजन क्षीमू को ऑफिस में ड्रॉप करता है। क्षीमू के जाने के बाद स्टारलाइट शिंजन से पूछता है, क्षीमू सैड क्यों लग रही थी, तुमने कुछ कहा? शिंजन ऐसा कुछ नहीं है कहता है। तभी स्टारलाइट, तुम उसकी बॉयफ्रेंड हो तो तुम्हें उसकी ख्याल रखना चाहिए। शिंजन कहता है, हम बस कॉन्ट्रैक्ट रिलेशनशिप में हैं और कुछ नहीं है। तभी स्टारलाइट, क्या आपको क्षीमू के ऊपर फीलिंग्स नहीं है क्या? शिंजन मुझे फीलिंग्स नहीं है कहता है। तभी डानिका शिंजन से कहती है, आपके हार्ट बीट ज़्यादा हाई हो रहा है तो आपको मेडिकल चेकअप करना चाहिए। इसे सुनकर शिंजन को स्टारलाइट के सामने एम्बेरसमेंट फील होता है। फिर हम क्षीमू को देखते हैं जो ऑफिस में जाकर वर्क करने के लिए बैठ जाती है। तभी वहाँ उसकी डायरेक्टर क्षीमू के ऊपर चिल्लाते हुए आती है और वो कहती है, तुम इतने दिन लीव में थी तो तुम्हें कंपनी को लीव लेटर देना चाहिए था ना, कहकर डांटने लगती है। तभी एक स्टाफ डायरेक्टर से, वो यहाँ न्यू आई है तो उसे पता नहीं होगा, कहती है।
तभी वो डायरेक्टर उस स्टाफ को भी डांट कर तुम तुम्हारे काम करो, हम हमारे बीच में मत आओ कहती है। और वो क्षीमू से, क्या तुमने टी फाइव की पब्लिसिटी वीडियो एडिटिंग को कंप्लीट किए हो कहकर पूछने लगती है। क्षीमू कंप्लीट नहीं हुआ है कहती है। यहीं पर डायरेक्टर क्षीमू को डांट कर जल्दी काम करने के लिए कहकर वहाँ से चली जाती है। फिर हम शिंजन को देखते हैं जो ऑफिस में होता है और वो यहीं पर क्षीमू के बारे में सोच रहा होता है और वो अपने आप से पूछने लगता है, हम बस कॉन्ट्रैक्ट कपल्स है तो मैं उसके बारे में क्यों सोच रहा हूँ। तभी वो टेबल में कॉफ़ी को देखता है जिसमें उसे क्षीमू दिखती है। इसे देखकर शिंजन डर जाता है और वो किन को बुलाने लगता है। तभी किन क्षीमू की सूटकेस लेकर आता है। यहीं पर शिंजन को सूटकेस में भी क्षीमू दिखने लगती है और वो डर कर सूटकेस और कॉफ़ी को बाहर रखने के लिए कहता है। किन कॉफ़ी और सूटकेस को बाहर रखकर शिंजन से आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए कहता है। शिंजन मैं ठीक हूँ कहता है। तभी किन साइकेट्रिस्ट ने आपको कहा था ना आपको रेगुलर चेकअप करने की ज़रूरत है, तो आपको वहाँ जाकर कई दिन हो चुका है। तभी शिंजन मैं इतनी दिन सही था लेकिन मैं क्षीमू के वजह से हॉस्पिटल क्यों जाऊं कहता है। इसके बाद किन शिंजन को हॉस्पिटल ले जाता है जहां पर शिंजन डॉक्टर से कहता है आजकल मुझे इल्यूशन हो रहा है। तभी डॉक्टर आपको किस चीज़ के बारे में इल्यूशन हो रहा है कहकर पूछते हैं। तभी शिंजन कहता है एक लड़की के बारे में। तभी डॉक्टर पूछते हैं तो आप उस लड़के के बारे में बात कर रहे हो जिस लड़की के बारे में मीडिया वाले बात कर रहे हैं ना, क्या तुम लोग रिलेशनशिप में हैं क्या? इसे सुनकर शिंजन शिमू के बारे में सोचने लगता है और वो कहता है हम बस कॉन्ट्रैक्ट कपल्स हैं, जब से मैं क्षीमू को फायर से सेव किया हूँ तब से मुझे ऐसा फील हो रहा है। तभी डॉक्टर पूछते हैं जब आप उसे सेव कर रहे थे तब कुछ स्पेशल थिंग्स हुआ है क्या? तभी शिंजन कुछ बताने के लिए जाता है और वो किन को देखता है। तभी किन मैं बाहर जाता हूँ कहता है। किन के जाने के बाद शिंजन डॉक्टर से कहता है जब क्षीमू कोमा में थी तब मैं उसे सेव करने के लिए किस किया था। तभी तभी डॉक्टर उसे कुछ मेडिसिन लेने के लिए कहती है। इसके बाद शिंजन वहाँ से जाने लगता है। तभी शिंजन को उसका ग्रैंडपा का कॉल आता है और वो शिंजन से पूछते हैं मुझे न्यूज़ देखकर फायर इंसिडेंट के बारे में पता चल चुका है, क्या आप तीनों ठीक हो ना? तभी शिंजन हम तीनों ठीक है कहता है।
तभी ग्रैंडपा, अब तुम लोग कहाँ हो और तुम मुझे मिलने के लिए कब आ रहे हो कहकर पूछते हैं। और वो कहते हैं, जब तुम यहाँ आओगे तब तुम्हारे साथ तुम्हारी गर्लफ्रेंड को भी यहाँ लेकर आओ। वैसे दो दिन के बाद कंपनी का वीकली मीटिंग है, तब तुम दोनों आओ कहकर कॉल को काट लेते हैं। इसके बाद शिनचैन क्षीमू को ये बात को मैसेज कर कर बता देता है। फिर हम क्षीमू को देखते हैं जो ऑफिस में काम कर रही होती है। तभी उसे लिन मैसेज कर कर मैं ऑफिस पहुंच चुका हूँ, तो तुम मेरे साथ एक कप कॉफ़ी पीने के लिए चल सकती हो ना कहकर पूछता है। इसे देखकर क्षीमू शॉक हो जाती है।